रामलीला की सात्वे दिन बुधवार को लाल किले की प्रसिद्ध श्रीधार्मिक रामलीला में सीता का लक्षमन रेखा से बाहर आकर रावन को भिक्षा देना, रावन का सीता का हरं करना, जटायू का रावन को रोपना और सीता का विलाप करते हुए आभूशन फेकना, राम देश श्रीधार्मिक रामलीला लाल किले की प्रसिद्ध रामलीला यहां आए लोगों में खासा उत्सार देखते ही बन रहा था बता दे की इस बार श्रीधार्मिक रामलीला अपना 101 वर्ष मना रहे हैं और इस बार दशेहरा पर भारत की राश्ट्रपती दौपदी आमंत्री नरेंद्र मोदी और विभिन देशों के कई राजदूतों और राजनेकों को रामलीला के लिए आमंत्रिप किया गया आए देखते हैं हमारे वरिष्ट समवाद्दाता राजेश खन्ना की इस रिपोर्ट में यहां आए अतिथी RSS के इंद्रेश कुमार और श्री प्रभु श्री राम के जीवन का मंचन कर रहा है और देख रहा है श्री राम एक ऐसा जीवन है जो सभी प्रकार के आदर्शों का उच्चतम शिखर है उनके जीवन को देखना सुनना समझना और उस पर चलना सबसे बड़ा कल्यान कारी कारी है श्री धार्मिक लीला कमेटी पिछले 101 वर्ष से इस आयोजन को निर्बाद कर रही है मैं उनको बहुत बहुत बधाई देता हूँ कि वैं हर वर्ष लाखों लाख लोगों के अंदर नेतिकता को जनम देते हैं नेतिकता का विस्तार करते हैं राम चुआ चूत मुक्त प्रशाशन वेवस्था थी राम जो गरीब है दुखी है पीडित है कमजोर है असाय है निर्बल है उनके लिए ममता मै सहयोग की और सदभाव का चरित्र है राम नारी के सम्मान का उसके शोशन से मुक्ती का रास्ता है राम आदर्श पुत्र भी है पती भी है पिता भी है सेवक भी है जिनोंने क्रोध पर हिंसा पर नफरत पर वेमनस्य पर जितने भी विकार है उन पर अपने जीवन के अंदर विजय प्राप्त की हुई थी इस प्रकार का उनका जीवन है अहल्या का उधार करके उन्होंने नारी के सम्मान की उचतम जीवन मुल्य को स्थापित किया। इसी प्रकार से शबरी के हाँ जाकर छुआ छूत मुक्ती का पावन संदेश दिया कि छुआ छूत मुक्ती ही धरम है, करम है। जो छुआ छूत मानता है वो अधर्म पाप और अपराद करता है। मैं आयोजकों के द्वारा जो यहां अनुशाशन विवस्ता है, प्रयावन विवस्ता है, यहां पर अनुशाशन और संसकार विवस्ता है, उसके लिए उनको बहुत बहुत बधाई देता हूं और वह सदा यशश्वी हो इसके लिए प्रभू से मंगल कामना करता हूँ ऐसा है जनता ने अपना मत दे दिया है वो मत सब के सामने है मैं एक बात पक्की कहूँगा जो विपक्ष था कॉंग्रेस का नित्रित उसने हमेशा गोट वैंक की राजनिती की है समाज को डिवाइड एंड रूल के रास्ते पर ले जाकर भै पैदा करने का काम किया है तो इसलिए उनका रास्ता स्वस्थ लोकतंत्र का नहीं है बलके एक हिंशक लोकतंत्र का है हर्याना की जनता ने बाटने वाली लड़वाने वाली बर्गलाने वाली और भै दिखाने वाली राजनिती को नकार कर जो सब को साथ लेकर सब के विखास के लिए काम करें, जो जन हित के अंदर काम करें, उस राजनिती को स्विकार करके हर्याने के चुनाप प्रिनाम को जन्ता ने लिखा है और बोला है। इंसाएं थी भै थे और भेद थे, ऐसे सारे भेदों को उन्होंने नकारा है। और जन्ता ने ये कहा है कि हमें बाटी हैं नहीं, हम आवाज दो, हम एक थे, एक हैं, एक ही रहना चाहते हैं। इसलिए हर्याना हिंदुस्तान का वो मोडल बनना चाहता है, जहां मजव के नाम पर भेद और धंगे ना हों, जाती के नाम पर छुआ छूत ना हों, जो गरीब दुखी पीडी ते उसका शोशन ना हों, और इस बात पर उसने मोहर लगा कर आपनी वोट दी है। इसलिए राजनेताओं को इससे सबक लेना चाहिए। जरूर टेक्नीक्स हम नए टाइप की यूज़ करना कर रहे हैं इस पर जो भी रहमाइन का प्ले करते हैं, वो बिलकुल पुराने टाइप का बिलकुल रहमाइन से जो बिलता जुरती चीज़े वो ही दिखाते हैं। और यही जरूर दिखाने की कोशिश करते हैं पढ़ पढ़ के रहमाइन के जो भी अध्याय हम पिछले साल नहीं दिखा पाए हैं। उनको भी हम इसके अदर जोड़ें। और चाते हैं के बहुत सारी लोग आए, बहुत पब्लिक आए यहां पे, बच्चे बहुत आए, यूथ बहुत आए। जिसे वो राम का जो भी यह प्ले देखते हैं उसे अपनी शिक्षा लें। जो भी राम ने अपने जीवन के अंदर काम करेते हैं, जो सब चीज़े अच्छी अच्छी करी थी, उनका पूरा अपनी जीवन के अदर उनको उपदेश पर आके आगे चले। आज के कौन कौन से सीन है? अगर आज के सीन के बात करें तो आज कौन कौन से सीन है? आज मंच पे हनुमान जी का मिलना है राम जी से और राम जी ने उन्हें बताया कि मेरी सीता और की सीता जी का चोरी हो गई हैं, तो हनुमान जी ने कहा है कि आप किसी बात की चिंता ना कर हम आपके साथ है और तीता जी को जरूर धूड के लाएंगे हम और हनुमान जी का लंका में जाना है वहां पे लंका जलाना है या दिया है आज की तरह विजे दिश्मी पे कौन से आती थी इस वारी मुख्य दिधी रहने वाले हैं हमारे देश की महामी मुख्य मुर्मुर जी की आ रही है और प्राइम मिनिस्टर साब आ रहे हैं वो दिधी यह इस वारी की विजे दिश्मी के मुख्य अतीत्थी रहेंगे हां जी लगवाब कनफर्म हो चुका है हां जी झाल